प्रुचिर रस्तोगी जो जुगलकिसोर एंडेसेंस के प्रुप्राइटर्स में एक हैं उनका कहना है कि उनका और उनके चाचा मिस्टर पंकज रस्तोगी का आपस में डिस्प्यूट चल रहा है वर्ष 2013 में डिस्टिक कोर्ट कानपूर में एक डिस्टिक जसाब की तरफ से एक आदेस हुआ जिसमें जो उनकी सौप है उसको प्रिजर्व करने के लिए आदेस किया गया कि जब तक इनका आरिटेशन नहीं हो जाता है तब तक ये प्रॉपर्टी प्रिजर्व रहीगी लेकिन उनका कहना है कि ये इसका पंकज रस्तोगी और उनके कुछ लोगों ने उलंगन किया और अभी पिछले इसी अक्टूबर के माय में पिछले कुछ दिनों पहले उस दुकान का हमारा सारा समा निकाल के कीज़े गायब कर दी है इस संदर्ब में थाना फिल खाना में उनके चाचा पंकज रस्तोगी और कुछ अन लोगों के खिलाब मुकदमा पंजी करत किया गया है तक की जाइन से जो तके सामने आया है पंकज रस्तोगी जी ने मानि उचनいयले इलावात का एक आदेस पुलिस को प्रवाइट करवाया है कि मानि उचनीयले ने एक आदेस पारित किया था जिसके आदेस के अनुपारण में उन्होंने Mr. Amboj रस्तोगी को उस दुकान का पजेशन दिया है जबकि रुचिर रस्तोगी का ये कहना है रुचिर रस्तोगी से बात होने पर जो बात हुई है उनका कहना है कि ये जो दुकान थी दुकान में प्रुप्राइटर के तौर पे मिस्टर पंकज रस्तोगी और रुचिर रस्तोगी थे इन दोनों ने क्या किया जब इनका से कोड़ में डिस्टिक्जस आप कि 20 वहां से आदेश वहा उसका पालन करना चाहे था और दूसरा माननी उचन्याले में जब यह गह तो इन्हों ना तो रुचित रस्तियोंगी को किसी परकार काईंटिमेशन दिया कि मानमनी उच न्याले कि किसी आदेश के अनुपालन में इनको जाना था तो इनको यह चाहिए था कि मौके पर उसका एक सीजर में तयार करते या उसकी वीडियोग्राफी तयार करते ताकि यह किलियर हो जाता कि कितना सामान वहां पर था तो यह मिस्टर पंकज रुस्तोगी के द्वारा ऐसा नहीं किया गया और उन्होंने जो पहले से उस प्रॉपर्टी हमारी उनकी जो प्रॉपर्टी एसेट्स थी उसको उन्होंने गायब कर दिया इस मामले में दोनों पक्षों के जो रिकॉर्ड्स हैं पुलिस ने मांगे हैं और जो उनकी बैलेंस सीट और बागी चीज़े आएंगी उसके बात जात से अंतिमनिस करस्में हम लोग पहुछ पाएंगे जो रुचिर रस्तोगी ने फाईर कराई है उसमें बताया है कि उसमें उनकी जो एसेट्स थी लगबख सौ किलो सोने का सामान था चांदी का सामान था और कई हजार कैरेट्स में हीरे और जवहराद की बात बताई है वो दौनों पक्ष आपने अपनी वैलेंस सीट के लिए कहा गया है उसकी आधार पर इस सेटी किलियर हो जाएगी क्या मामला है कि राप से तीन लोगों को पंकज रोस्तोगी और दोनों का पुछताश के लिए पुछताश दोरी क्या है? चुकि जब भी कोई मुकतना पंजिकरित होता है और इसमें ये भी बात प्रकास में आई है कि मामले मानी नियाले में दोनों लोगों के लंबित हैं तो दोनों लोगों से इस बात की जानकरी की जा रही है कि क्या मामले हैं इसलिए दोनों पक्षों से इस मामले में डॉकुमेंट्स मोहिया कराने के लिए ठाने पे दोनों पक्षों को बुलाए गया था